तुझे मुंबाई कैसा लगा यह मुंबाई नहीं बल्कि मेरी आजादी की पर है फ्रीडम तु यहां कौन सा कॉर्स करने वाली है मैं यहां कोई कोर्स वर्स करने नहीं आई हूँ है है थ्राबाद में न सिर्फ फुल रिस्ट्रिक्शन्स थे यह मत करो वो मत करो फ्रेंड्स के साथ बाहर मत जाओ शाम हुई नहीं की कफ्यों लग जाता था और मैं वहां क्या करती थी बुद्धो की तरह घर में बैठी रहत बॉइस मुझसे बात करने से भी डड़ा करते थे यू कॉल इट लाइफ तो आगे का प्लान क्या है मैंने कुछ प्लान नहीं किया है और हम मेरा जो दिल करेगा मैं वही करूंगी फुल लॉन अपनी लाइफ मैं जीना चाहते हूं जैसे सब लोग सो जाएंगे ना हम पटा कि फोड़ेंगे ना कि मज़ा आ जाएगा यह लोग वह में कब से घूरे जा रहा है तिवाली का वंपर आफर समझ कर लाइन मारने आ गया कि एक्स्थ्यूज में आपसे कुछ बात करने हैं किस बारे में बखो प्रपोस करना चाहते हो तुम्हें प्रपोस कोई चांस नहीं तुम्हें शरम नहीं आती क्या का एसा मैंने क्या किया अच्छे घर के लगती है तुम्हें बड़ी हो तुम्हें उन्हें गाइड करना चाहिए जरा सा कॉमन सेंस उस करो टीवी में यूस्पेपर्स में पल्यूशन फ्री दिवाली की बारे में कैंपेंज किये जा रहे हैं बस बहुत हो गया पल्यूशन जाओ तुम्हारे बाल बहुत अच्छे है ओके बहुत मसकरी होगे चलो काम करो हाई हाई अरे ये सैंप्ल कौन है जब से देख रहे हो घुरे ही जा रहा है ठरकी है चैर्मेन का बेटा है लड़कियों को एक तम हवस की नजर से देखता है अगर उससे पीछा चुड़ाना चाहती हो ना तो उससे कह देना कि तुम्हारा कोई बॉइफ्रेंड है या तुम शादी शुदा और बच्चे भी है हलो मेरा नाम है प्यारे लाल आज इस बागार में नया फूल दिख रहा है आज ही मैंने जॉइन किया है ज्यादा काम तो नहीं है ना मझे कुछ में स्टाफ्ट करने है अरे तो इधर घुमा दो सैलरी का टाइम पास के लिए देते हैं ए बाजू आले चल बंजा काम हो ले लव के बारे में क्या खयाल है अभी कॉफी बीने का खयाल है अरे रुको ना लव के बारे में अपनी फिलिंग्स नहीं बताई लव करती हो किसी से मुंबई में मुझे लव कैसे हो सकता है क्यों मुंबई में लड़के नहीं है क्या ऐसी बात नहीं, मुझे जब लव होगा, तब मैं ओफिस नहीं, शिवाजी पाक, बीच या फिर, किसी रॉमेंटिक जगह पर अपने लवर के साथ वक्त पिताऊंगी. असकाई. अक्सा बीच जाकर, संसेट देखना मेरी रॉमेंटिक फैंटिसी है. तो चलो, चलता है. पल्यूशन. क्या? पल्यूशन में संसेट दिखता ही ने. वहाँ पास में एक लेदर फैक्टरी है. अकर वहाँ जाएंगी तो कैंसर हो जाएगा ना. प्यार में पढ़कर ने, कैंसर से मर जाएंगे. एक्सर बीच वाली हमारी फैक्टरी को सील कर दिया गया है. पॉलिशन कंट्रोल बोर्ड ने बिना नोटिस दिये, रात और रात ये काम किया है. किसने इंफोर्मेशन लीग की? इस थाली में खाया, उसी में छेट किया. मैं तो कहता हूँ, सबकी सेलिन रोब दो. हमें पता चला है कि हमारे आफिस से ही, किसी दे इंफोर्मेशन लीग किया है कि हमारी फैक्टरी से कितना पॉलुशन होता है. बताओ कौन है वा गद्दार. मुझे ऐसी फैक्टरी से नफरत है, जो कबाब में हाटी बनके लव में पॉलूशन भार देती हैं. मुझे छे अच्छी वाली बियर दो. अच्छी वाली बियर? कौनसी वाली मेडम? इतने सालों से धंदा कर रहे हो, पता नहीं अच्छी वाली बियर कौनसी है? छे बियर निकाल. ज्यादा ठंडी नहीं, मेडम. तब ही तो सुबह कोई ले रही हूँ. शाम तक फ्रिज बे रखूँगी, चिल पीऊँगी. यह आगे दिमाग को चाट के भेजा फ्राइ करने. हलो, मॉनिंग, मॉनिंग. आज कौनसी स्पीच देने आया हो? यह क्या लेके जा रहे हूँ? ओ, यह. नेचर को बिना नुकसान पहुचाए, आज शाम को मैं और मेरी फ्रेंज बियर पियेंगे. डोर लॉख करके टीवी देखेंगे और चकना चकते वे बियर एंजॉई करेंगे. ने, मुझे प्लास्टिक बैक के अंदर के है, उसमें कोई इंट्रेस नहीं है. पंगा इस बैक का है. 20 माइक्रोंस प्लास्टिक बैक? यह 20 माइक्रोंस का बैक तुमें कहां से मिला? किस ने दिया है? कहां से लिया, बोला. अरे काहां से यह क्या है यार तो बिस फहले के पीछे क्यों पढ़ गए हो इस प्लास्टिक बैक पर बैंड लग चुका है जिसने भी जिए उसे मैं छोड़ूंगा लहीं मेरे साथ चला कम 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 अरे तहने दो ना क्यों मेरे इज़त के बलूदा कर रहे हो यह बैक्स पर तो लेके आजाओ इस लड़की ने इस दुकान से बीर खरी दी है लेकिन इसने बैंड की प्लास्टिक बैक में पाक किये कैसे चलेगा बोलो कहां से ली लादर मार्केट से निकालो जितने पाकेच अंदर है सब बाहर निकालो तुम जानतो इस प्लास्टिक बैक से एंवार मौनिंग में एल्बी केमिकल्स में मैंने जॉब जॉइंग की इवनिंग में उनके एक फैक्टरी बंध हो गई येस मुझे तो लगा था कि उस फैक्टरी के बारे में इंफरमेशन जमा करने में बहुत महीने लग जाएंगे पर आफिस में एक मज़नो मिल गया हाई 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 इस जगे को अच्छी तरह चक किया ना ये कब ओके है ना परफिक्ट ये पेपर कब है इस टॉप इस या ये फ्रेंट है इस ग्यान बाबा के लावा तुम्हें और को ही नहीं मिला क्यों अच्छी खासी लाइफ को वेस्ट किये जा रहे हो यार कभी पटाखों के पीछे पढ़ते हो कभी प्लास्टिकी थैलियों के तुम्हारी लाइफ में बंच जैसी कोई चीजी नहीं ना यूना मॉट कल अम कुछ तूफानी करने का सोच रहे हैं तुम चाहो तो चल सकती है वर्ली सीफेस शिक्स अ क्लोक इन द मॉनिंग आओगी तो अपने साथ दो दिन का समान पाक करके लिए लिए हलो हाई हाई पेपर को नहीं नीचर को दिखकर चाहे पीजिए बाइद वे रीसर्च के लिए मैं यूनिवर्सिटी एक्स्चेंज प्रोग्राम से मुंबई के बाहर जाना चाहता हूं कहां जाना चाहते हूं है इद्रबाद अचली वो एक फास्ट ग्रोइंग सिटी है एंवार्मेंट पर मैं जो स्टड़ी कर रहा हूं उसके लिए वो एक अच्छी के स्टड़ी है इसलिए सोच रहा हूं अभी नहीं आनन बिता जी की तबियत आजकल ठीक नहीं रहती है आए दिन हमें चक्प के लिए हॉस्पिट रहा हूं यह को एक लिए आप अपने ऐसा क्यों किया मैंनी चाहता कि है अधराबाद का साय भी इस पर पड़े है भाई आज यह कार्ट डिलिवर करनी है आप इसका ट्राइल कर लोगे तो मैं उन्हें फोन कर दूगा ठीक है भाई सब मेरी स्कूटर अचानक से बंद पड़ गई है बोस अहां भाई जरह स्कूटर चेक करो यह वां क्या देख रहे हैं क्या हुआ मैडम इससे स्टार्ट कर रही हूं तो स्टार्ट ही नहीं हो रही है आप हट यह मैं देखता हूं क्या देखता हूं आज सुबह जंता गराज के मालिक सत्यम कुमार का रोड अक्सिडेंट हो गया पुलीस का कहना है कि यह हद्सा उस वक्त हुआ जब सुबह सुबह वो अपनी गराज की एक गाड़ी का टेस्ट ड्राइव करने निकले कि यह हुआ है वाल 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 झाल! वो अब खत्रे से बाहर है पर पूरी रिकावरी में थोड़ा वक्त लगेगा मैं वो ही कह रहा हूँ जो डॉक्टर ने मुझे बता है हमारे भया की अब उम्र हो गई है उनके लिए उतना स्ट्रेस अब ठीक नहीं है जिस तरह का काम वो करते हैं अब उन्हें वो बंद करना चाहिए ये मैं एक पुलिस ओफिसर होने के नादे नहीं कह रहा हूँ एक शुप चिन तक होने के नादे फैसला अब पर है 25 साल पाज जाके अब प्लैन पूरा होने वाला था वो सब बच के से गया किसमत बहुत अच्छी है पर हमारी खराब है देखो हमारी पूल नहीं खुलनी चाहिए कोई पकड़ा तो नहीं गया ना आज से के एक घंटे के अंदर ही अब उन्हें सारे लड़कों को यूपी भेंज दिया